अगर तुम्हारी विलॉसिटी देखो तुम्हारी विलॉसिटी अगर पांच मीटर पर सेकंड है तो पांच मीटर दूर तक के पार्टिकल जागे उससे टकरा जाएंगे मेरी बात साज में कितने सेकंड में है एक सेकंड हमें क्या चाहिए एक सेकंड में कितना मास टकराएगा इसकी विलॉसिटी कितनी बच्चो तो एक सेकंड में कहां तक का मास टकरा जाएगा वी दिसंस तक का टकरा जाएगा और सब किसम कितने से टकराएंगे वी विलॉसिटी सुनाई देना चाहिए इदर द्यान से द्यान से तो मुझे चाहिए dp by dt तो मुझे क्या परना है mass striking per second जो भी एक सेक्ट मास चक्राएगा into v into two two का क्यूं करते और वांड नी करते तो two हटा देना सुनाई दिया कि बच्चो कि आ बिधा रिवांड करें का निकाल तो बिर इन रिबंप फॉर्मेर रट जाएगा और रबांट वहका तो तो तुम लाइगा यह रट शहीते है ये फॉर्मार रट टा है तो मास्स स्टाईकिंग पर सेक्ट तो एक सेक्ट में कितना मास्स लाएगा मास्स हैलizers लेंद of water jet of, mass of length of water jet, है न, अले यहार क्या लिख रहा हूं, mass of length of water jet, striking per second, yes, है न, mass of length of water jet, length of water jet striking, into velocity, into velocity, यही न, बचो, अच्छा, और कितना length टकरा है एक second में, तो mass of water jet of length V, यही न, विक एक second में, वीड लेंध का water jet टकरा जाएका, एक second में, कितने दूर तक का, V distance टका, पाने टकरा जाएका, into V, सुने देगा बच्छो, अच्छा, अब mass बता, volume कौन बताएगा, area into velocity, रेतना, यही है, और area कितना है, तो volume आजाएगा, into density, mass आजाएगा, into V, rho A, V square, rho A, V square, रच डालो, यह बहुत काम नेदी है, rho A, V square, रहे दिया, सुनना, तो क्या-क्या निकला अभी अभी, force, due to, water, jet, will be equal to rho A, V square, force, due to, water, jet, किता है, rho A, V square, सुनाइद दिया, बच्छो, rho A, V square, इसको दूसरे form में बदल दू, L से multiply, L से divide करू, यह क्या है, बच्छो, A into L क्या होता है, volume, into rho क्या है, mass, mass perint of length, यह कुछ पिछला वाला ही है, न, check करो, पिछला वाला निकाला था नहीं, mass perint of length into V square, इसका पंसर की वो भी भाई है, यह भी भाई है, यह यह रटा जा सकता है, mass perint of length into V square, it's force striking that, per second, is will be equal to force, sorry, will be equal to force, तो force कितना होगा, mass perint of length into V square, यह रटा तो काम की चीज़ है, यह बहुत काम की चीज़ है, यह बहुत काम की चीज़ है, यह बच्छो, हाँ, जो भी उस कर रहा है, उसमें आप लोग, यह बहुत काम की चीज़ है, यह बहुत की चीज़ है, इसका मतलब यह है, इसका मतलब यह है, सब देखेंगे, कि अगर इसकी velocity variable हो जाए तो, अगर यह velocity variable हो जाए तो, तो जो force हो जाएगा, वो क्या पढ़ा था भी थोड़ी हम देरे पहले हमने, यह dm by dl into v square हो जाएगा, सोचो, एगा, समझे के मस पर इंट counselors क्या होगा, जोचो टीम & dl हो जाएगा, कि आप एगा ने, भचो, धीम by dl हो जाएगा, इसको समझो, अगर इसको समझो वेरेबल है तो, क्योंकि variable है ना तो variable है तो mass पर velocity उस समय की, velocity कौन सी उस समय की और mass भी उस समय का, mass पर टब लें उस समय का, सुना के समने, बोलो बच्चो वो अगर ऐसा होगा तो है ना, जो भी अगर variable है तो क्या variable, मैं इसको ऐसे देखता हूँ, रुको, रुको इसकी जएपर मैं कोशन गर यह एक chain है और जब इन पर गिर रही है तो गिरने की speed क्या होगी, variable होगी ना, गिरने की speed क्या होगी, पहले यह जो गिरेगा हो तो, 0 से गिरेगा, और last वाला, कुछ और velocity से गिरेगा, सब अलग लग व्लास से गिरेगे, गिरेगे, अगर इसका mass total m है, length L है, length किता है, L, तो तुम्हें किसी instant पर force चाहिए, मुझे क्या चाहिए, किसी instant पर force, find force at any instant, लगा दिमाग, force at any instant, लगा दिमाग, अभी तक हमने 4-5 question किये, यह सारे question हमें कुछ सीखाने चाहिए न, बच्चो, इस सारे question पर क्या चाहिए, कुछ सीखाना चाहिए न, तो अराम से इस question को पहले सीखने की कोशिस को, कैसे सीखोगे दिमा, हम कभी भी क्या कर रहे है, कोई particle कितनी velocity टकरा रहे है, यह निकाल रहे है, और per second कितना टकरा रहे है, यह निकाल रहे है, अब per second निकालने के लिए, कई बर हम क्या कर रहे है, एक second में निकालते रहे है, पर second निकालने के लिए कभी कभी क्या कर रहे है एक छोटे से इंट्रेवल में निकालके और उसको time से divide करतो। है की नहीं अगर constant velocity होता तो क्या लेते? पूरे 1 second में निकालेते चल जाता। तेकिं constant velocity नहीं है ना तो constant velocity नहीं ही तो एक छोटा टुकडा लो वो छोटे स time dt में टकराएगे ये मालो और पर सेकेट निकालने के रिए डिवाइट कर तो टाइम से, सोचो करो, करो आचा निकालो इसको, निकालने के जो अधे इसकी, आचार, सुनो, यहां से X हाइट पे, एक चुटा से टुकडा देलो DX का, तो X हाइट वाला जब गिरेगा तो कितना हाइट नीचे गिर चुका ह बहुता होगा, X अंडर ग्रावटी किरेगा, तो कितनी विलास्टी गड़ाएगा, विलास्टी रूट 2GH, किसे गड़ेगा, रूट 2GX, एक चली गिलता है, तो रूट 2GX होता है न विलास्टी, अरे बोलो बच्चो, इसका मतलब यह जो टग्राएगा इससे, तो कितनी तुम इसको VX कहे दो, क्या कहे दो, वेरेबल है, तो VX कहे दो, और VX के यह लिए रूट वी जी एक्स होती है, बोलो बचो, अच्छा, अब बताओ, वो लेंद कितनी है, हाँ, तो मैं फोर्च निकाला जाता हूँ, तो मैं क्या निकालो, मास, पर सेकेंड, इंटू, विलाउसिटी, अरे यही न, बच्चो, और मास पर सेकेंड, फोर्टो मास कितना है, कितने लेंथ का, हमारा द्यू लेंथ टकरा रहा हूँ, वो कितना है, यह मास, क्या हो गया, उस चोटेश एलेमेंट आए न, मानलो, यह कितनी दिर में टकराता है, कितने में टकराता है, तो मास स्ट्राइकिंग, और सेकेंड आगया किने, इंटू किस विलाउसिट टकराता है, वेलेबल विलाउसिटी से, नहीं साज में है, आया, फिर से सुनो, एक्स डिस्टेंस पर, एक चोटा से टुकड़ा ले लिया, दी एक्स, ले लिया, वो चोटा से टुकड़ा, दी एक्स का मास निकालती है, और मानलो, वो टाइम लिया, दी टी, तो जो भी मास लिया, चोटा से टुकड़ा, उसका मास, और यह टाइम लिया, मांस अब वो कितनी विलाउसिस चक्रा आएगा तू टू जी है रखना चाहोगे तो रखतोगे मेरी बास साहिमे लेकिन मैं कुछ और चाहता हूँ ये कौन है बच्चो अगेन वी एक्स अगेन क्या है और ये कौन है मांस परिट अफ लेंड ये फिर से पहचाना हुआ दिख रहा है बस अंतर क्या हो गया वी एक्स वेरेबल हो गया बाकी मांस परिट अफ लेंड में कोई दिखर नहीं है सुना के नहीं सबने बोलो बच्चो मांस परिट अफ लेंड में कोई दिखर नहीं है बस VX variable है, सही है, मैंने पिछले को लिखा था कुछ ऐसा, DM by DX, into VX square, जानते हो यह क्या है, यह variable mass के लिए भी है, यानि माल लो मैं कहता हूँ के density बदलती जा रही है, क्या बदलती जा रही है, तो mass भी vary करेगा, विलाओचे के साथ चाथ, और वो फिर variable mass के लिए आजागा, यानि जन्रल फॉर्मल आओ गया है, यह लेकिन अभी tension नहीं लेने का ज्यादा, उसके चक्कर में, वो जन्रल फॉर्मल है ना, लेकिन अभी कहले फिलाल यह समझ में आए, टफस्तों नहीं पढ़ा रहो बच्चो, ते चल रहो, रहो बस्तों नहीं आ रहे आज कुछ, नहीं आ रहा है क्या, क्या ते चल लिए अच्य रहे है, दिक्ट हे भी आज दीदेश, एक मेंट, फिर से सुन उत्चो, आज दिक्क्र हे गहां, सच्चा नहीं लग रहा है क्लास आज, सबसे पहले हमने मोमेंटम पड़ा मोमेंटम में किसी को कोई दिकत तो नहीं होनी चाहिए फिर मोमेंटम में क्या पड़ा चेंज पड़ा फिर मोमेंटम में चेंज continuous masses के लिए पड़ा किस के लिए पड़ा जिसमें constant velocity से बहुत साय या constant velocity से पानी आया दो पड़ा और last में अभी अभी हमने variable velocity का पड़े लेकिन last के जो points है तब तक हमने एक formula निकाल दिया था कि change in momentum होता है velocity उस instant की into mass per unit of length उस instant का sorry mass striking per second उस instant का mass striking per second mass per unit of length sorry क्या फिर से उस instant की velocity और mass striking per second उस instant का ये निकाल दिया था तो जब हम सारा पढ़के finally ये आ गये थे भाई definition क्या कहती है momentum change per second निकाल ना हमें तो मैंने क्या देखा कि उस instant की velocity निकाल लो उस instant की velocity और उस instant का mass per second तो मैंने जब constant velocity थी तो mass per second निकालने के लिए गालो जाता अप जब्सिष्ट का लेना बढ़एगा न तो इस अग्येरे में में चौटा सा सतुक्ड़ लो और प्रूड़े मज़ेगों कि प्रूड़े मैंने कर दो मास निकाल और उस 2019 काला की निकम्त और टोडुnow। प्रोब्लम है का है क्या कोई प्रोब्लम सुने का बच्चो बूलिए बूलिए सुनना यही काम यहां सा अगर कर दो कि यह जो रसी है या कुछ भी ऐसा है तो भी वेलॉसिस से जा रहा है और यह 0 इनिश्य वेलॉसिस जीरो है विद्धर कि दिरा तो वही कॉशन हो गया каждый बस यह एक प्राविटि जाथ और चूनि एंडर ग्राविटी था। अब उसका उसका कर दिया में एक्सरेट किया घर एक्सरेट कर दिया एक्सरेट जधने क्या च्रक्सरेट छोड़ो.. रहन दो आज समझ मैं यह वही चीट दुबारा कर रहो है न तो ऐसे में क्या करना है देखो यह जब टकरना है तो कम फोर्स लगाएगा न जैसे से पीछे जाएगा वैसे जादा फोर्स क्यों लगाएगा कि विलाउस्टी इसकी बढ़ती जाएगी क्याते जाएगी तो मुझे चाहिए किसी कोई डिसंस अक्स वालर जब टक रहाएगा तब तो किसी डिसंस ने गजब टक रहाएगा यह एक्स दिसंस वाला तो змस्ट जाने में कुछ विलाउस्टी कितिने कर कार लेगा रूट 26 अब जो शूँटा से टुगड़ा वोध्नी जाक और रर्क दburst दर्क विश्वेड़ होne है ना कॉन सुननी कोड़ी करेगा इतने विश्वेयस्टी कितने distant desse तथा तो मैंने छोटा से टुकडा कितना लिया तोआब यह जो छोटा से टुकडा वो इतनी विज़ाविव कि टकरा गा कि नहीं तो यह छोटा से टुकडा का मास बताओ मास अफ इलेमेंट कौन बताएगा कुल मास M है, लेंथ L है, कुल कुल मास कितना हाpero मास अपॉन्ओं इंटू एमास ये बाला हुआ अब ये मास पर सेकेंड अगर दीटेम में टकरा था तो मास पर सेकेंड टीटेम से टेकिन टेक्टेम से ये मास जो टकराएगा टीटिस लोटासा नहीं ये velocity variable है तो vx लेकिन रिखेंगे ना तो यह mass कौन सवाला यह है यह length उसके कितनी है dx यह dx length तो कितने दिर में टक रहता है dt में तो dx length अगर dt में टक रहता है तो उस समय की velocity है कि नहीं यह वाला और वही तो velocity यह भी है ना वही तो velocity इसका मतलब क्या बचा mass प्रिट अफ लेंद्ध इंटु वी एक्स था स्कुर्राइब सुने दे रहा प्च और कराऊं कि ना कराऊं दर आरे हो तुम लोग आज यह मैं दर आरो आज बंद कर ले ना जो नहीं चाहते हैं क्या करूं खतम कर दूँ ना सीक्वेंस खतम होगे या लाज इसांपल बच्चा है सीक्वेंस जो बना है तुम कहां तक समझो उसके बाद चोड़ दो जब कॉन्फिटेंस आए तब पढ़ो तुम्हारी मचे है सीक्वेंस मैंने बना दिया अब तुम देखो कहां तक तुम पढ़ना है अब बताओ मान लो मास पर यूनिट आफ लेंथ वेरेबल कॉस्टन नहीं क्या है मास परिट आफ लेंथ वेरेबल है मास परिट आफ लेंथ साही ना कुछ है लाम्डा नॉट बन प्लस एक्स डरना नहीं इसका मतब यह है कि यह हलका है यह भारी है यह बारी है और भारी है और भारी है एक्स की साथ बेरी कर रहे है न वाचों तो यहाँ पर छोटा सा टुकडा लोगे अब तो उस छोटे से टूडे का मास कितना होगा उस जगह का लाम्डा मास पर टाफ लेंथ इंटू उस जगह की लेंथ होगा कि नहीं उस जगत का मास पर टाफ लेंद इंटू मास आया कि नहीं उस जगत का और फिर वही वेरेबल विलास्टी है वो वी अगर यह है तो वेरेबल तो फोर्च कितना आएगा आप बताओ मास स्ट्राइकिंग पर सेकेंड इंटू अरे भाई यह तो सब वही आ रहा है यह क्या है मास पर टाफ लेंद इसका मतलब कि हर बार एक ही फॉर्मॉला अब यह वेरेबल तो वेरेबल रख देना कॉस्टन तो कॉस्टन रख देना सुनाई दिया यानि एक रिजल्ट बार बार वही बार बार मास पर टाफ लेंद उस इस्टेंट का यानि फाइनल रिदल क्या हुआ इसे पहले में लिखा है था भी लिखा था लिए यह बेरेबल है अगर कॉस्टन तो कॉस्टन रेख देना वही चीजी है देखो यानि लाम्दा उस समय का उस इस्टेंट का जब टकरा रहा है यही हमारा उस इस्टेंट का फोर्स क्या है यही उस इस्टेंट का फोर्स सुनाई दिया सुनाई दिया आरा प्चा यह बताओ यह अधिक रहा है अधिक रहा है क्या होगे आ यह है अधिक रहा है क्या इए आरो पेडी मांदो अब भाताओ लॉक्ट अंधव ए नँकल रहा है सही है आराम जार रूपना तो इता देखना बच्छो देखना यह जोर से निकल रहा है यहां से कुछ सही है ओके ओके मैं उल्टा कर रहा हूं मैं इसको यही पर रोग देता हूं और जितनी जोड़ से यह निकाल रहा था उतनी जोड़ से मैं उसको तक्का दे रहा हूं मतलब उल्टा तो यह क्या वही नहीं है यह विश्वर तेरे पढ़ने पढ़के आए ना कि वी विलाउसी से आके उसे टक्रा रहा है तो वैसे वी विलाउसी से आके उसे टक्रा रहा है उल्टा सुना है यह ओके वी विलाउसी से आ रहा है उसे टक्रा रहा है तो कितना फोर्स लगा रहा है कोई बता रहा है क्या कुछ समझ में नहीं आ रहा है यही ना अरे बोलो बच्चो यही ना तो यही है तो यही है यही है ना यही है ना यही है ना पीटर वही बन गया अरे मास ट्राइगिंग पर सेकेंड इंटू भी बाहरा है लबी सांस सब बहुत कनेक्टेड है पढ़ लेना इसको ठीस है ना यह तो फिर पढ़कर पढ़ाते हैं मेरे खाल से उतना ठीकर नहीं है सिक्वेंस बहुत सिंपल सा है सिक्वेंस काहीं बीच में तूट गया होगा तो काम कता वह लग पर ठीक है मैं अब कल फिर पढ़ा दूंगा बस बता देना कोई प्रॉब्लम ने मैं तो एक लाइट पर ही काम करनों बस मास ट्राइकिंग पर सेकेंड इंटू विलास्टी इस तरह तो कुछ किया नहीं मैंने सुना के बच्चो अब देखना सुनो यह आके वी विलास्टी से उसे टक्रा रहा है तो इतना फॉर्स लगा रहा है लेकिन अगर उतने से यह जा रहा है क्या कुछ अलस फॉर्स लगा रहा है ऊसी का ड्रीवावब देख्लों उल्टा रिवाइट कर लो उसको तो वह यह आके इसको क्या कर राहा है धक्का मार रहा है तो इसको धक्का मारें तो यह जा रहा है और इसपे रिबाउंड होना पीछे भाग रहा है बोलो यही काम होता है जब यह थू करता है इसी चीज़ को जब थू करता है यह आगे की तरफ थू कर तो इसको पेखता है तो इसको पीछे की तरफ क्या मिलता है एक थ्रस्ट और थ तो जैसे यह आके टकर आ रहा है और उसमें गुश जा रहा है एक ताम उल्टा करो एक ताम उल्टा तो यह बाहर निकलेगा तो फिछे भागेगा न वही थ्रो क्या है तो मैं क्यों यहां पर बता रहा हूं मैं यहां पर क्योंकि मैं कुछ चाहता हूं देखना बच्चों हां यहां से यह ठेला है ठेला समझ में आता है इस ठेले पर उपर से सैंड गिर रही है सैंड समझ रहे हूं न और सैंड गिर रही है यहां पर एक अटी होती जा रही है यह ठेला भी विलॉस्टी से चल रहा था यह ठेला किते चल रहा था यह ठेला किते चल रहा था ठेक है अब बताओ ठेले पर जो सैंड गिर रही थी उसकी विलॉस्टी कितने थी वर्टिकल थी क्या होरिजनल कोई विलॉस्टी थी तो ठेले पर जो सैंड गिर रही थी उसकी होरिजनल विलॉस्टी थी क्या अरे सोचो, बोलो, थी क्या, सैंड पे, सैंड गई रही थी, उसमें होजगरनल लुछ विलास्जी थी क्या, क्या वर्टीकल विलास्जी थी ना, लेकिन गिरने के बाद, हो गई, हो गई ना, बोलो, तो इसका मतलब कि सैंड के उस छोटे से टुकडे को, जो दीटी टाइम मे भी गिर हो के उसको मोमेंटम हमने दिया उसको मोमेंटम किस ने दिया और एक सेकेड़ में जितना मोमेंटम धेले उसके ले लिया घैल आ उस है ते क्या क्रीट किया? थैला था चल रहा था उपर से शान गिर थी और शान गिर दिणी वादम देख कि लुब लाजिडने के विलॉसी देख नें इसका मतना होजनटल ऑगस में उसको मोमेंटम देख दिया तो एक सेकन्ड में मोमेंटम उस सांड ने मुंसे लिया ना, तो किसे ल इसंतर बेदल हो जाएगी, बढ़ेगी, घडए गेगी, पका न, क्योंकि सेन उतनी विलॉसिटी क्या करता जा रहा है, मोमेंटल अले टा जारा है, अब दो बंद आ है, ख़िकिस की टाईम पे इसकी विलॉसिटी बताओ, कितना होगा गोर्टी कॉश्ड ही है किपैर यह पर िपी इस उलाँ बटाँ तो पे有लासिता हो ईचना यह बनता है कि यह उस्से पर टुर्शरा वंड़ा यज़ा तो यह F force किसकी भर्पाई करना चाहिए? Rate of change of momentum की क्यानि कितना momentum ठेला किसको दे रहा है? Sand force, अगर उतना momentum per second मैं इसको देदू without up my force, तो ठेले को देने की कुछ जरत नहीं होगी पर वो पांसनल लाज चाहता जाएगा मेरी पास वाज में? तो कितना force लगाना पड़ेगा? Momentum given to sand, yes Sand per second, है ना बच्चो? Momentum given to sand per second और यह गिर कितने तरह होगा? कुछ दिया होगा ना? DM by dt, कितना दिया होगा? DM by dt, per second कितना sand गिरा दिया होगा? तो कितना momentum दिया जा रहा? DM by dt इतना mass को दिया जा रहा है per second और कि velocity 0 से बढ़ा के भी कर दिया जा रही है तो इतना दिया जा रहा है ना? तो इतना force लगाना पड़ेगा कि इसको खेले पे सिच्चे कि constant velocity चले अन्य मेरी बास समझ में? और अकर इतना force नहीं लगाओगे इतना force तो इतना retard करने लगेगा उसको क्या करने लगेगा? तो retardation कितना हो जाएगा? DM by dt into V upon M किसका mass? ठेलेगा यानि पुरे के पुरे आट का जो भी हो इतना retardation आचाएगा क्या जाएगा इतना? यह R retardation आचाएगा इतना और retardation आचाएगा तो दिरेदरे विलाउस्टी क्या होता जाएगा? कम यानि dv by dt must be equal to minus r रखके integrate कर दो दिरेदर उदर करके तो विलाउस्टी आचाएगी किछी टाइम पे टेंसन नहीं लेने का तोड़ा ध्यान में दखना है आपसे ना डाथा नहीं है तुमलों color class में रैटन लेकिन टेंसनन हे लेकर चोड़ना नहीं है न मैंने वैसे भी कहा था इस क्लास में हमें नहीं सोचना है कि हमें कितना आ रहा है हमें बस free होके सुननगों औस क्या होती है בחistent जादा नहीं सोचना है न समझ ने, तुम्हों वह बस फीद करना रहा है आप तो चुप जाए इतना मुश्किल नहीं है, लेकिन सोच में अभी नहीं आया तो इसले बॉस्किल होगा अभी सोच में नहीं आया ना, तुम मॉस्किल होगा बच्चो में बाश समझो तुम्हेलाइन समाझ में आ रहा है तुम्हें का रोकते और तुम्हें को पक्रीत दे रहा है । visit आरोड़ किन आ नबा कालगा तो ओमॉने सुना एंदीक नहीं संब्सहनद रहा तो रेलियर क्या कि यूग मुझे तो ऐसा लगता कि सोच में थोड़ा पहले कभी नहीं आहे यह पक्र इससे पहले कभी नहीं पढ़ा को यह ठीक है लेकिन पढ़ने के लिए एक ही स्चोरी सुरु से चली आ रहे है एक डेड़ गंटे से, एक ही स्टोरी, तो मुझे नहीं लगता कि इसमें, बस तुम आज ही कर लेना इसके कोशन, और यह कोशन अपने पूप में नहीं मिलेगे, तो कहां मिलेगे, इरड़ो में 5-6 कोशन दिये, किसी सेव कर आप लोग शेयर करे ना एक जन, हाँ, 5-6-7 कोशन इरड़ो में दिये, वो करे ना बस, और अदर्वाइस, अट लिस्ट मेरी कॉपी तो त्यार रक लेना, जितना बता है इतना तु करे लेना, काफी हो गया, मैंने तो कुछी घरा करनाने का सोचना रहाँ, यह दिमाग में घुसना चाहिए यह concept इं दिमाग में घुसना चाहिए, वेक ऑप वमाइंट जाना चाहिए सब कॉंसर में जाना चाहिए इसका मतलब और यह बहुत बड़ी चीज नहीं है, सोचो मैं क्या अजैसे मैं जा रहा हूँ, सही है, ऐसे चल रहा हूँ वी विलोसी से, और इधर से, क्या किते है उसको, आरियन मंन का सूट की ऐखे चिपक चा रहा हूँ, अधिको समझें, तो आईरलमेंट के सूट की विलाउस्टी की इदर है, और जन्टल, मैं उसको कहां दे रहा हूं, इसका मंदल इसको मोमेंटम मैं दे रहा हूं, तो क्या होगा, मेरी विलाउस्टी को जिए गी, अगर मैं फ्रिक्सन, मालो फ्रिक्सल शर्वे पर ऐसे मैं जाओंगा, या तो कोई पीछे से मुझे धर्का दे, जितना फोर्स वो ले रहा है, पर सेकेंड जितना मोमेंटम ले रहा है, तो मुझे कोई दे दे दे, तो तो मोमेंटम पर सेकेंड मुझे कौन देगा, फोर्स, यानि कोई फोर्स मुझे धर्का दे, समझ में यह क्या है यह जा रहा है यह जा रहा है इसा हमें जा रहा है 1-2 और मोमेंटमें जो इन पर सेकिंट खाएगा उतना या तो श्यांतब को इससे कम हो जाएगा या इतना फोर्ष लगा के मैं उतना देते जाओ पर सेकड जाई दिया यह सिंपल से बात क्लियर अभी तुमने सुना होगा या नहीं सुना होगा पता नहीं चाइना ने एक वह बनाया सेटलाइट अपना बनाया है जुना उसके सामने ऐसे जाल लगी है, क्या लगी है, जाल, वो जाल क्या करती है, वो पुरान ही सैटलाइट है, चलिश चलिश पचा साल पुराने तुगड़े फैल गए है, कहाँ पे, जीव स्टेशिनरी जो और अबिट है उसमें, तो वो सारे टुगड़ों को क्या करे शो, और इसे अब मैं सूप तो फटो चुपचा कुग वहीप रुखए रुख भेत या रुखळ आज तो dm by dt, यानि first second कितना मासी कटा किया, into, मेरी वलाउची, क्योंकि इसे वलाउची कि क्या थी, 0, और मेरी वलाउची के थी, V, तो V, 0 से V तक ले जाने के लिए, dm by dt मास को, 0 से V तक ले जाने के लिए, कितना पर करना पड़ेगा, और कितना फोर्च लगाना पड़ेगा, d dm by dt, into, इतना फोर्च का गाना पड़ेगा, तो इतना फोर्च कहीं से मुझे नहीं मिलेगा, तो मैं देर, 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 क्या हो जाओँगा, रूप जाओँगा, यानि, रिटार्ट कर जाओँगा, कहीं देर से मैं जो समझा रहा हूँ, अभी समझ में आया, तो इसको समझ वादरेट आके दीवाल से ठकराएं, तो दीवाल ने उसको मॉमेंटम दिय और इसने दिवाल को मोमेंटम दिया, जैना वैसे, तो ये रोक्र प्रबरेश्ट तो थोड़ार थोड़ा थामिंद़नील से मोमेंटम पे है है, बेस्ड, इसलिए वो थोड़ा यहां पे उतना फ इरडोफ के एक पेव है किसे तुम्हारे पास है ना फोटो कीच के भी देना ग्रोप में है ना वेरेबल मास्क वो न्यूटन स्लाव में है तो रहन दिया इतना वहत हो गया बूलो